नया नागरिकता कानून को लेकर के पूरे देश में एक जो विरोध दिखाई दे रहा है, तो पटना भी इससे अछूता नहीं। बिहार के भी विभिन्न शहरों में जो है विभिन्न जमात के लोग जो है वो नागरिकता कानून के खिलाफ जो है वो सड़कों पर हैं, विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। हम खड़े हैं फिलहाल पटना विश्वविद्यालय में, उत्तर का ऑक्सफोर्ड कहा जाने वाला पटना यूनिवर्सिटी। और इस पटना यूनिवर्सिटी में क्या सोच रहे हैं लोग, छात्र हैं, विभिन्न और जो है युवा नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, और साथ साथ कई लोग जो हैं, ये जो नागरिकता कानून है इस पर क्या राय बनती है। बात सिर्फ एक धर्म या जात जमात की नहीं, बात अगर हिंदुस्तान की है, बात संविधान की है, बात कानून की है, क्या राय बनती है, ये क्या इस नागरिकता कानून के बारे में कहेंगे?
देखिए, CAA बिल जो पास हुआ है ये पूरा से पूरा एकदम धर्म के आधार पर आधारित है। देश को धर्म के आधार पर बांटने का पूरा साजिश चल रहा है। और पटना विश्वविद्यालय हमेशा कभी भी अगर सत्ता अगर धर्म के आधार पर चाहे किसी भी आधार पर लोगों को बांटती है तो पटना विश्वविद्यालय हमेशा मुखर होकर उसका आंदोलन करता है, उसको सत्ता को चुनौती देती है।
देखिए, ये इसमें कम्प्लीटली जो आम जनमानस है उसका विरोध है और इसमें किसी जाति और धर्म के लोग नहीं हैं, ये पूरे भारतवर्ष के लोग हैं इसमें और पूर्ण रूप से विरोध कर रहे हैं।
कानून से,
और उस पर जो सरकारें जिस तरीके से लाठी गोली की जो चला रही है उस पर ये एकदम से असंवैधानिक है कि कोई भी आदमी लोकतांत्रिक तरीके से देखिए, हिंसा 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 कहीं कोई नहीं भड़की है।
लेकिन हिंसा जो भड़क रही है यह भी तो ठीक नहीं।
पुलिस ने लगातार पिछला पटना में है तो लगातार तीन दिन से आम छात्रों पे और आम पब्लिक पे गोले लाठी चलाई जा रही है, आंसू गैस के गोले दागे जा रहे हैं, उसको कोई नहीं देख रहा है।
जी
लेकिन बिना मतलब का बेवजह हिंसा हिंसा की, की, की बात कही जा।
ये मुद्दा अभी लगातार चलेगा। अभी जनता सड़क पर है और जनता अभी जुडिशरी की तरफ देख रहा है, क्योंकि कोर्ट में अभी CAA के खिलाफ लोगों ने पिटीशन दायर किया है।
जी।
जुडिशरी इस पर क्या स्टैंड लेती है, ये आने वाले दिनों में देश का भविष्य तय करने जा रहा है।
तो जुडिशियरी ने तो कहा, Supreme Court ने कि पहले हिंसा रोकिए तब फिर हम कोई याचिका सुनेंगे।
जी देखिए, हिंसा की जहाँ तक बात है तो कोई भी आंदोलन होता है तो उसमें बहुत बड़ा जनमानस होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं और ऐसी कोई भी वीडियो नहीं आई है जिसमें ये आप देख सकते हैं कि प्रोटेस्टर्स कहीं बस में आग लगा रहे हैं, ऐसा कोई वीडियो अभी तक नहीं आया है।
जी,
तो ये इस पर मेरा कहना है। और
आंदोलन भी चलेगा और लोगों की निगाह जो है जुडिशियरी पर है।
जी बिल्कुल, और इसके पहले भी जितना प्रोटेस्ट हुआ, आप देखिए कि पद्मावत मूवी रिलीज़ होने टाइम जो प्रोटेस्ट हुआ, आप देखिए कि प्रोटेस्टर्स ऐसे ऐसे थे जिन्होंने बच्चों के बसों पर पत्थर चलाई, उसके तो वीडियोस भी हैं। इस हाँ
मैंने आपको कहना है कि हिंसा भी प्लांटेड होती है, ये भी हो रहा है इस आंदोलन में।
मैं हिंसा उस आंदोलन को उस उस उस, उस आंदोलन को नेगेटिव दिशा में ले जाने के लिए, गोल से हटाने के लिए।
हाँ हाँ, ले जाने के लिए, तो आंदोलन को निगेटिव दिशा में ले जाने के लिए कार्रवाइयां भी चल रही है, ऐसा मानना है पटना विश्वविद्यालय के छात्रों का। लेकिन इन छात्रों का साफ तौर पर ये मानना है कि ये मुद्दा जो है वो सिर्फ एक खास कौम का सवाल नहीं है, ये मुद्दा भारतीय संविधान, भारतीय हिंदुस्तानी ताने बाने के खिलाफ है। इसलिए आंदोलन भी चलेगा, इसकी इस कानून की वापसी तक आंदोलन चलेगा और साथ ही साथ आंदोलन के साथ आम लोगों की निगाहें टिकी हुई है जुडिशियरी यानी न्यायपालिका पर भी, कि न्यायपालिका आखिर इस कानून के बारे में क्या फैसले देता है। कैमरा पर्सन सप्तऋषि के साथ पटना यूनिवर्सिटी से स्वराज एक्सप्रेस के लिए नवेंदु।